नमस्कार दोस्तों, welcome to World Affairs. मैं हूं Prashant Dhawan और ये है आपके सामने सोलर सिस्टम। यहाँ पे आप देखोगे ये सन है और सन से फोर्थ नंबर पे जो प्लैनेट है यहाँ पे आपको दिखेगा, ये है प्लैनेट मार्स। इसकी दो नेचुरल सैटेलाइट्स है, यहाँ पे आप देख पाएंगे, ये है एक फोबोस और दूसरा यहाँ पे है डेमियोस। और फिर यहाँ पे आप अगर मार्स को देखें तो मार्स में आज के समय ह्यूमन बींग्स का काफ़ी इंटरेस्ट है। लगातार हम देख रहे हैं कि मार्स की तरफ मिशन भेजे गए हैं in the last few years. अभी रिसेंटली यूएई का जो होप मिशन है ये भी यहाँ पर पहुंचा है, मगर यूएई का जो मिशन है ये है एक ऑर्बिटर का। अब यूएई के मिशन के बाद नासा के मिशन ने सक्सेसफुली लैंड कर दिया है मार्स के सरफेस पर, और ये यहाँ पर एक्सप्लोर करेगा कि क्या अतीत में मार्स के एक स्पेसिफिक एरिया में क्या वहाँ पर लाइफ थी और क्या वहाँ पर लाइफ के ज़िंदगी के अभी भी कुछ अवशेष बचे हैं। और नासा ये सब स्टडी करेगा एक रोवर की मदद से, और उसके अलावा यहाँ पर ये एक हेलीकॉप्टर ड्रोन भी यूज़ करेंगे। इस पूरे मिशन में कोई भी मार्स पर ऑर्बिटर नहीं भेजा गया। यहाँ पे आपको देखना होगा जो यूएई का मिशन है वहाँ पे है सिर्फ ऑर्बिटर, जो चाइना का मिशन अभी पहुंचेगा वहाँ पर रोवर भी आएगा और ऑर्बिटर भी आएगा। जो यूएसए का मिशन है वहाँ पर है एक रोवर और साथ में रोवर की हेल्प करने वाला आप कह सकते हैं एक हेलीकॉप्टर ड्रोन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपका ये आएगा कि अच्छा चाइना का अभी रोवर तो पहुंचेगा, अभी वो पहुंचा नहीं है मार्स में। अभी के लिए अगर हम बात करें तो मार्स की धरती पर कितने एक्टिव रोवर हैं, क्योंकि इससे पहले यूएसए बहुत से रोवर्स भेज चुका है मार्स पे। तो अभी के लिए अगर हम देखें तो सिर्फ दो एक्टिव रोवर हैं मार्स की सॉइल पर। एक तो है क्यूरियोसिटी जिसको लॉन्च किया गया था 2012 में और आज भी ये ऑपरेशनल है। दूसरा अब यहाँ पे पहुंच गया है perseverance, ये लेटेस्ट रोवर है जो नासा ने फरवरी 2021 में पहुंचाया है ऑन मार्स। और आप अगर मार्स के मैप को देखो, ये फ्लैट मैप है मार्स का। मार्स में ऑफकोर्स कोई ओशन नहीं होते तो इनका जो मैप है काफी आपको अजीब लग रहा होगा, बिल्कुल हर जगह आपको लैंड ही दिखेगा। तो यहाँ पे आप अगर देखोगे क्यूरियोसिटी आपको दिखेगा इस एरिया के आसपास, ये यहाँ पे अभी भी एक्सप्लोर कर रहा है। जो perseverance है ये इसके थोड़े से नॉर्थ में लैंड करेगा और इसके भी नॉर्थ यहाँ पे लैंड करेगा तियानवेन वन, ये होगा चाइना का रोवर। और इसके बाद एक और प्लान ये भी है कि 2023 में रोजालिंड फ्रैंकलिन रोवर ये भी भेजा जाएगा, मगर ये इन लोकेशन से काफी दूर होगा। This will be on this side of Mars. और इसी से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन ही पूछूंगा मैं कि रोजालिंड फ्रैंकलिन रोवर जो 2022-23 में लैंड करेगा मार्स की धरती पर, आपको बताना है कि कौन सी दो स्पेस एजेंसी आपस में पार्टनरशिप करके इसको लॉन्च करेगी। नासा इसरो, रॉसकॉमोस, रॉसकॉमोस रशिया की एजेंसी है, रॉसकॉमोस और चाइनीज एजेंसी, रॉसकॉमोस और यूरोपियन स्पेस एजेंसी, या फिर जापानीज एजेंसी और European space agency. Comment section में करो आंसर, इसका सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। और बाय the way आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे UPSC, SSC, bank, any examination, Unacademy dot com पे जाओ या फिर Unacademy की वेबसाइट पे क्लिक करो, यहाँ पर अपने एग्जाम पर गेट Subscription, और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं छः महीने या बारह महीने का course, it's up to you. मगर जो प्राइस लिखा है ये पे मत कर देना, सिंपली यहाँ पर कोड यूज़ करो PD10 और आपको ऑलमोस्ट फोर थाउजेंड रुपीज़ का यहाँ पे डिस्काउंट मिलेगा। और मैं आपको ये बता दूं कि इन द फ्यूचर ये जो रेफरल कोड का डिस्काउंट है ये दस परसेंट से कम करके पाँच परसेंट का हो जाएगा। तो कोर्सेज ज़्यादा महंगे होंगे इन द फ्यूचर, जब तक ये काफ़ी हद तक सस्ते हैं, you can purchase them. Now एक बात यहाँ पे मैं क्लियर कर दूं कि जो मिशन आज के समय हम देख रहे हैं फरवरी 2021 में, इसका नाम परसवेरेंस मिशन नहीं है, इसको नासा ने बुलाया है mars 2020 मिशन, क्योंकि 2020 साल में इसको लॉन्च किया गया था, 2021 में ये पहुंचा है मार्स के सरफेस पर। और इसमें दो मेन कंपोनेंट हैं, एक तो perseverance rover और दूसरा है इंजीन्यूटी, जो अपने आप में है एक हेलीकॉप्टर रोवर। अब इस पूरे मिशन में एक बहुत ही अच्छा इंडियन कनेक्शन भी है। नासा की एक काफ़ी प्रोमिनेंट साइंटिस्ट हैं इंडियन ओरिजिन की स्वाति मोहन। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये इनकी फोटो है। नासा में भी काम करके इन्होंने अपना इंडियन कल्चर कहीं छोड़ा नहीं है। आप देखेंगे बहुत ही प्राउडली ये बिंदी पहनती हैं, she wears a sari, और इन्होंने इस पूरे मिशन को लीड किया है। जो सबसे क्रिटिकल पार्ट था इस पूरे मिशन का कि रोवर की लैंडिंग करानी है। चंद्रयान टू में इशू क्या हो गया था, रोवर की लैंडिंग प्रॉपरली कर नहीं पाए, तो जो ये एस्पेक्ट था लैंडिंग का ये संभाला स्वाति मोहन ने। और जब पूरी दुनिया को सबसे पहले खबर मिली कि नासा का मिशन हो चुका है सक्सेसफुल, तो ये डिक्लेयर किया था इंडियन ओरिजिन की स्वाति मोहन ने। और क्या इनका जन्म यूएसए में हुआ था? नहीं, इनका जन्म हुआ था इंडिया में। जब ये एक साल की थी तब अपने पेरेंट्स समेत ये माइग्रेट कर गई थी टू द यूएसए, तब से हैं ये एक यूएस की नागरिक। बाद में ऑफकोर्स इन्होंने पीएचडी करी, एरोनॉटिक्स में काफ़ी स्टडी करी और आज के समय ये कंट्रीब्यूशन दे रही हैं नासा में। अब यहाँ पे मैं एक बात बोल दूं, कई लोग ये बात एज्यूम कर लेते हैं, ये बात फैलाते भी हैं कि नासा में जो छत्तीस परसेंट साइंटिस्ट हैं वो इंडियन ओरिजिन के हैं। ये बात सच नहीं है, कोई भी डेटा ये प्रूव नहीं करता। नासा की जो वर्कफोर्स है रेस एथनिसिटी के हिसाब से वहाँ पे आप अगर देखो तो बहत्तर परसेंट यहाँ पे आपको मिलेंगे वाइट कॉकेशियन, फिर ब्लैक अफ्रीकन अमेरिकन है। इंडियन अमेरिकन की ओवरऑल रिप्रेजेंटेशन नासा की वर्कफोर्स में सिर्फ रफली आप कह सकते हैं वन परसेंट के आसपास है। हाँ, मैं ये आपको बोलूँगा कि नासा की जो टॉप रैंक है, जो यहाँ पे बिल्कुल एडमिनिस्ट्रेटिव रोल्स होते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट पोजीशंस होती हैं, वहाँ पे आपको बहुत सारे इंडियंस मिलेंगे, मगर तब भी जो उनकी प्रेजेंस है छत्तीस परसेंट के आसपास भी नहीं है। तो ये जो लाइन है हम काफ़ी सर्कुलेट करते हैं, it is factually incorrect. By the way ये जान लीजिए कि अभी के लिए नासा की जो एक्टिंग चीफ ऑफ स्टाफ हैं ये भी है इंडियन ओरिजिन की भाव्या लाल। तो इंडियंस का इम्पैक्ट नासा पे बिल्कुल है, मगर जितना बढ़ा चढ़ा के हम बोलते हैं उतना नहीं है ना। एक और बात ये भी है, क्या हमको प्राउड फील करना चाहिए कि इंडियन अमेरिकन नासा में इतना कंट्रीब्यूट कर रहे हैं? मेरे हिसाब से नहीं, क्योंकि ये वही लोग हैं अगर इंडिया में रहते तो ये ब्राइट माइंड्स आज के समय काम कर रहे होते इसरो के लिए या फिर जो हमारी वेरियस प्राइवेट सेक्टर कंपनीज हैं स्पेस में उनके लिए। ये माइग्रेट करके यूएस में गए हैं एक बेहतर ज़िंदगी के लिए। और यहाँ पे हमको सोचना होगा कि किस तरीके से जो हमारे देश का टैलेंट है उसे हम रिटेन करें और अपने देश में अपॉर्चुनिटी दें। खैर वापस आते हैं यहाँ पर मार्स मिशन पे। तो जो mars 2020 मिशन है इसके तीन आपको मिलेंगे मेन कंपोनेंट। एक तो आपको बता दिया मैंने रोवर है जिसका नाम है परसवेरेंस, ये यहाँ पे है रोवर।
उसके बाद जो हेलीकॉप्टर रोवर है, जो बाय द वे रोवर में ही अभी इंस्टॉल्ड है, अभी इसको बाहर निकाला नहीं गया। और फिर इन दोनों को कैरी करने वाला सबसे मैं कहूँगा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट ये है क्रूज स्टेज और EDLS। ये आपको समझा देता हूँ ये क्या है। तो देखो, धरती से तो इस पूरे पैकेज को आप कह सकते हैं, इस पूरे स्पेसक्राफ्ट को लॉन्च किया एटलस फाइव रॉकेट ने फ्रॉम यूएसए। उसके बाद जब ये पूरा पैकेज आप कह सकते हैं बिल्कुल एक बंडल के रूप में ये मार्स तक पहुंचा, फिर अब चैलेंज ये था कि कैसे इसको सॉफ्ट लैंडिंग कराएं मार्स के सरफेस पर। तो उसके लिए यहाँ पर जो EDLS है, इसको आप कह सकते हैं in very simple words experience entry, descent और लैंडिंग, इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल था। इस तरीके से इस शेप में ये पहुंचा पहले मार्स के ऑर्बिट के आसपास, उसके बाद यहाँ पर ये इससे अलग हुआ, कुछ कंपोनेंट इसके अलग हुए। फिर जो ये बीच का हिस्सा है इसने डिसेंड किया नीचे यहाँ पर मार्स के सरफेस पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से ये नीचे यहाँ पर गया मार्स की तरफ। काफ़ी प्रेशर होता है जब आप इस स्पीड में ट्रैवल करते हैं। और फिर देखो यहाँ पे पैराशूट ओपन हुआ, पैराशूट ओपन हुआ, इसने कुछ यहाँ पर सहारा लिया हवा का, और उसके बाद यहाँ पर इसने जो अपने बूस्टर हैं वो यूज़ किए। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है, यहाँ पे आप देखेंगे ये बूस्टर्स यूज़ किए गए। कोशिश की गई कि यहाँ पर जो इम्पैक्ट है रोवर को नुकसान ना हो, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट था, रोवर को नुकसान ना हो। और फिर ये ऊपर का जो पार्ट है ये अलग हो गया, अलग होके ये कहीं दूर जाके गिर जाएगा, इसका काम ख़त्म। अब यहाँ पे जो रोवर है ये अपना काम करेगा अपने ड्रोन के साथ। ये इस तरीके से इस पूरे मिशन को लैंड किया गया और स्वाति मोहन का इस लैंडिंग में क्रिटिकल रोल था, इन्होंने पूरा लीड किया है लैंडिंग का फीचर। और अगर हम बात करें पूरे स्पेसक्राफ्ट की, तो सारे जो कंपोनेंट्स हैं यहाँ पे ड्रोन, रोवर, सबको आप अगर मिला लो और बाकी जो कंपोनेंट्स हैं, टोटल इसका वेट था उस वक्त 539 केजी, काफ़ी भारी है फॉर स्पेस। और फिर आप अगर पूछेंगे कि क्या perseverance rover curiosity rover से बहुत अलग है, नहीं, इन्होंने इस बार ये कर दिया कि जो इसके व्हील्स हैं, जो इसके पहिए हैं रोवर के, यहाँ पे आप अगर देखेंगे जो इसके पहिए हैं ये बनाए हैं इस बार हाई ग्रेड एल्यूमिनियम के। एल्यूमिनियम से इनको उम्मीद यह है कि बहुत ही लंबे समय तक ये लास्ट कर पाएगा ऑन मार्शियन सरफेस। बाकी जो इस पर कैमरास हैं ये आए हैं फ्रॉम वेरियस कंट्रीज। जो इसका मेन सुपर कैम है ये दिया है फ्रांस और स्पेन दोनों ने मिलकर। फिर जो इसका MEDA है ये आया है फ्रॉम स्पेन। जो इसका लेज़र रेट्रोफ्लेक्टर है ये आया है फ्रॉम इटली। जो इसका रिमफैक्स इक्विपमेंट है यहाँ पर जो स्टडी करेगा मार्स के सरफेस को, ये है फ्रॉम नॉर्वे। तो विभिन्न कंट्रीज ने अपने कुछ इक्विपमेंट्स यहाँ पे ऐड किए हैं, मगर overall it is an American mission. और फिर अगर हम बात करें रोबोटिक हेलीकॉप्टर की, तो यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है इसकी इमेज।
ये जो रोबोटिक हेलीकॉप्टर है इस वक्त यहाँ पर रोवर के अंदर अभी इंस्टॉल्ड है। इसको कुछ दिन बाद ये रोवर से बाहर निकालेंगे और फिर ये भी उड़कर स्टडी करेगा मार्स के सरफेस को। और ऐसा नहीं है कि ये बिल्कुल हाई एल्टीट्यूड पे फ्लाई करेगा, बहुत ही बेसिक सा ड्रोन है, ज़रा इसमें पावर है नहीं टू बी ऑनेस्ट। मैक्सिमम ये तीन से लेकर पाँच मीटर के आसपास के एल्टीट्यूड पे फ्लाई करेगा और एक बार की जो इसकी उड़ान है ये होगी सिर्फ 90 सेकेंड्स की, और इस तरीके से कई बार ये उड़ेगा। और उम्मीद यह है कि इससे नासा को एक आइडिया मिल जाएगा कि किस तरीके से ये ड्रोन काम करते हैं, कैसे इन द फ्यूचर ये ज़्यादा बड़े ड्रोन, हेलीकॉप्टर ड्रोन भेज सकते हैं, क्या डिज़ाइन होना चाहिए। तो ये एक टाइप का एक्सपेरिमेंट है, इसमें ऐसा नहीं है कि मार्स को ये कुछ ज़्यादा स्टडी करेगा, ये यहाँ पर बस चेक कर रहे हैं कि ड्रोन्स की फिजिक्स कैसे काम करती है ऑन मार्स। और ये भी आपको मैं बता दूं कि जो mars helicopter है इस रोवर के अंदर इस एस्पेक्ट को हैंडल कर रही है मिमी आउंग, ये है म्यांमार बॉर्न। अब यहाँ पे आप सोच कर देखिए, इंडियन बॉर्न, म्यांमार बॉर्न, दुनिया भर से कहीं से भी इनको टैलेंट दिखता है, ये अट्रैक्ट कर लेते हैं अपनी कंट्री में। और ये अमेरिका का बहुत ही बड़ा एडवांटेज है कि जहाँ पे लिविंग स्टैंडर्ड इतना अच्छा हो तो दुनिया भर का जो टैलेंट है वो भी वहाँ पे आकर्षित होता है। खैर अब कंपोनेंट सब आपको बता दिए। अब ये सब मिलके मार्स का कौन सा हिस्सा स्टडी करेंगे, एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फोकस होगा यहाँ पर जेजेरो क्रेटर पे। जेजेरो क्रेटर आपको मिलेगा मार्स पे, मैंने आपको लोकेशन दिखा दी कि ये जो रोवर है लैंड कहाँ पे करेगा, वहाँ पर है जेजेरो क्रेटर। अब ये जो फोटो है ये ऑफकोर्स एक थ्री डी रेंडरिंग है फ्रॉम नासा। नासा का ये मानना है कि जेजेरो क्रेटर, क्रेटर क्या होता है, मतलब एक गड्ढा। मार्स का आप अगर सरफेस देखो तो वहां पर सिंस एक प्रॉपर एटमॉस्फेयर है नहीं, तो कई बार जो यहाँ पर मीटियोर आते हैं, एस्ट्रॉयड आते हैं, कॉमेट आते हैं, वो बिल्कुल डायरेक्ट इंपैक्ट करते हैं मार्स के सरफेस पर और फिर बनते हैं इस तरीके के गड्ढे। और आज से कई मिलियन साल पहले क्या हुआ कि ऐसा ही कोई कॉमेट या एस्ट्रॉयड ये टकराया होगा मार्स के सरफेस पर और फिर यहाँ पर पानी भर गया, तो ये बन गई एक लेक, एक टाइप की झील बन गई यहाँ पर। और नासा के साइंटिस्ट मानते हैं कि काफ़ी लंबे समय तक यहाँ पर पानी था। अब जहाँ पर पानी इतने लंबे समय तक होगा तो एक एजम्पशन अपने आप आ जाती है, एक उम्मीद आ जाती है कि हो सकता है कि यहाँ पे कुछ बैक्टीरिया, कोई किसी टाइप की लाइफ, कुछ किसी भी टाइप की लाइफ, कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म, एल्गी, कुछ भी यहाँ पर हो सकता है कि ये पैदा हुआ हो। तो नासा यहाँ पर इस क्रेटर को स्टडी करेगा। क्या इस क्रेटर में अभी भी पानी है? नहीं, अब तो सूख चुका है। ये बस एक थ्री डी रेंडरिंग है नासा की कि ऐसा हुआ होगा कई साल पहले। अब तो बिल्कुल यहाँ पे बिना पानी के इसको आप इमेजिन करो। तो इस क्रेटर को नासा स्टडी करेगा और उम्मीद ये है यहाँ पर कि कुछ अवशेष मिल जाएं कि एक टाइम पर यहाँ पे कुछ लाइफ थी। अगर ऐसा होता है तो it will be a huge breakthrough. इससे कंफर्म हो जाएगा कि सोलर सिस्टम में लाइफ सिर्फ प्लैनेट अर्थ पे एग्जिस्ट नहीं करती, इन द पास्ट मार्स पे भी करती थी। और कोई बड़ी बात नहीं है कि हो सकता है कि मार्स में और जगह पे भी वहाँ पे लाइफ हो, या फिर यूरोपा में, या फिर बाकी जो वेरियस मून्स हैं जुपिटर के, सैटर्न के, वहाँ पर भी लाइफ हो सकती है। तो इससे जो पॉसिबिलिटीज़ हैं ये काफ़ी बढ़ जाती है फ्यूचर के लिए। तो ये सब नासा ने जो किया है इसके पैसे कितने लगे हैं?
लगभग आप कह सकते हैं 20 से लेकर बाईस हज़ार करोड़ रुपए टोटल नासा ने इस पर 2.8 बिलियन डॉलर्स खर्चे हैं। और हो सकता है कि इन द फ्यूचर और भी यहाँ पर खर्चे हो सकता है कि ओवरऑल जो एक्सपेंडिचर है इस पूरे प्रोजेक्ट का ये तीन बिलियन डॉलर के भी ऊपर पहुंच जाए। सो, वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे। मैंने आपसे पूछा था कि 2023 में जो रोजालिंड फ्रैंकलिन रोवर लैंड किया जाएगा मार्स पे, कोशिश की जाएगी कि लैंड हो मार्स के सरफेस पर, ये कौन सी दो स्पेस एजेंसीज लॉन्च करेंगी? सही आंसर यहाँ पे है ऑप्शन सी, रॉसकोमोस रशिया की एजेंसी और यूरोपियन स्पेस एजेंसी। ये दोनों मिलकर कोशिश करेंगे कि ये भी लैंड करे एक रोवर मार्स के सरफेस पर। इंडिया यहाँ पे काफ़ी पीछे रह जाएगा। हाल ही में के सिवान साहब ने क्लैरिफाई कर दिया है कि मंगलयान टू में भी कोई लैंडर या फिर रोवर नहीं होने वाला, जो काफ़ी सैड बात है कि मंगलयान टू में कोई रोवर होगा नहीं। उम्मीद यही है कि 2028 में भी उनतीस में इंडिया भी इवेंचुअली एक रोवर भेजे मार्स के सरफेस पर। तो ये है एंड इस वीडियो का। Thank you for listening and as always God bless you all.